इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, अगर आपके पास जियो का कोई सा भी बटन वाला इस तरीके का फ़ोन है तो आप उसमें मैसेज की सेटिंग्स कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर मैसेज की एप्लीकेशन पे आ जाएं, वेट कर ले, थोड़ा सा टाइम लेती है ओपन होने में। इसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है, ऑप्शन के बटन पे क्लिक करें। सबसे ऊपर ऑप्शन आता है डिलीट करने का, डिलीट कन्वर्सेशन। तो अगर आप इस पे ओके करते हैं तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है मार्क करके डिलीट करने का। आप क्लिक कर करके इसे सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आप यहाँ पर डिलीट करेंगे, जो सेलेक्टेड होंगी वो डिलीट हो जाएंगी। ठीक है, आप सेलेक्ट कर करके यहाँ पर डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ऑप्शन में जाएं, ये काम करने है टर्म्स एंड कंडीशन अबाउट और हेल्प। इसके बाद यहाँ पर सेटिंग्स मिलती है। यहाँ delivery reports, basically delivery report पे अगर आप टिक कर देते हैं, अब अगर आप किसी को मैसेज भेजते हैं और मैसेज उसके पास पहुंच जाता है, तो जैसे ही मैसेज पहुंच जाएगा तो आपको एक नोटिफिकेशन आएगा कि मैसेज सामने वाले के पास पहुंच गया है। ठीक है, और शेयर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर शेयर पे आते हैं ऑटो डाउनलोड फाइल्स। अगर आपको एसएमएस के थ्रू कोई फाइल्स भेजता है और आप इसे टिक कर देते हैं तो ऑटोमेटिक आपकी फाइल्स डाउनलोड हो जाती है। एंड अब अगर आप किसी को आपने ब्लॉक कर दिया है, उसका मैसेज ही नहीं आ रहा है, तो आप उसे कैसे अनब्लॉक करें कि उसका मैसेज आने लगे। तो इसके लिए आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे नीचे आना है, ऑप्शन पे आना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आए और सेटिंग को ओपन कर लें। यहाँ इसके बाद आपको नीचे आना है और ब्लॉक कॉन्टैक्ट दिख जाएगा। अब आपने जिस भी इंसान को यहाँ पर ब्लॉक करा होगा तो उसका मैसेज नहीं आएगा, तो आप इस बटन को क्लिक करके इसे अनब्लॉक कर दें। इसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, आपको सामने वाले के मैसेजेस भी आएंगे। तो ये होती है कुछ मैसेज की इंपॉर्टेंट सेटिंग्स।